compound interest received on a certain amount on third year दिया हुआ है what will be the compound interest for the fourth year चौसे साल तीसे साल का दिया हुआ चौसे साल का interest पूछ रहा है 9% है 9% increase करेंगे तो लगबग 10% से थोड़ा कम होगा तो 12-13,000 कुछ हो जाएगा बस इतने ही करना है देखो निकालना कुछ नहीं options तारे दिया हुआ है मैंने क्या किया कि compound interest में अगर आपको पिछले साल का interest निकालना है और अगले साल का interest निकालना है तो कुछ नहीं करना होता है rate of interest से बढ़ा देना होता है अब देखो 12,000 एक सो interest था third year का अगले साल fourth year का पूछ रहा है ठीक है तो fourth year में 9% बढ़ेगा अब देखो इसका नहीं है अगर आपने एक्जाम में 9% निकाल निकाला तो गड़ा खोद्रवाब नहीं है ठीक है तो ऐसा काम ना करें बिल्कुल सही से solve करें approximation करें देखें क्या option हो सकता है कई कभी कभी कोई दिकत होगी नहीं आपको आराम से questions निकल जाएंगे जैंगे जैसे हैंना